भगवान शिव ने केवल माँ पार्वती को बताई थी ये पाँच गोपनीय बातें। भगवान शिव ने कई अवसरों पर माता पार्वती को मानव जीवन से जुड़े कई रहस्य बताए थे। भगवान शिव ने पार्वती माता को जो पाठ पढ़ाए, वे मानव जीवन, परिवार और शादीशुदा जिंदगी के लिए काफी महत्वपूर्ण हैं। भगवान शिव ने पार्वती माता को पाँच ऐसे चमत्कारिक राज बताए हैं, जिन्हें समझ लेने पर आपकी जिंदगी भी बदल सकती है। एक शिव ना प्रकाश है और ना ही अंधकार, वह शून्य भी है और पदार्थ भी, वह समस्त ब्रह्मांड है, वह शक्ति के स्रोत है, वह शक्ति का हिस्सा है और खुद ही शक्ति भी है। शिव पुराण के अनुसार शिव शक्ति का संयोग ही परमात्मा है। दो, शिव पुराण के मुताबिक पार्वती माँ सती का ही अवतार है। राजा हिमावत और रानी मैना की पुत्री पार्वती बचपन से ही शिवभक्त थी। पार्वती के जन्म पर नारद मुनि ने भविष्यवाणी की थी कि वह भगवान शिव से ही विवाह करेगी। बड़ी होने पर पार्वती की शिव के प्रति भक्ति बढ़ती ही गई। कई सालों की तपस्या और कई बाधाओं को पार करने के बाद शिव और पार्वती का विवाह हुआ। तीन, सबसे बड़ा गुण और सबसे बड़ा पाप। एक बार माँ पार्वती ने भगवान शिव से पूछा कि मानव का सबसे बड़ा गुण क्या है? मानव सबसे बड़ा पाप कौन सा करता है? भगवान शिव ने इसका उत्तर एक संस्कृत श्लोक से दिया। भगवान शिव ने कहा, नास्ति सत्यात् परो नानृतात् पातकम परम। दुनिया में मान सम्मान कमाना और हमेशा सत्य वचन बोलना सबसे बड़ा गुण है। भगवान शिव ने पार्वती माँ से कहा कि इस दुनिया में सबसे बड़ा पाप बेईमानी और धोखा करना है। धोखा इस दुनिया का सबसे बड़ा पाप है जो मानव करता है। मानव को अपनी जिंदगी में हमेशा ईमानदार रहना चाहिए। भगवान शिव ने पार्वती माँ को बताया कि मानव को परिश्रम करने के साथ खुद का मूल्यांकन करते रहना चाहिए। मानव को हमेशा अपने कृत्यों और व्यवहार पर खुद ही नजर रखनी चाहिए। किसी को भी ऐसे कामों में लिप्त नहीं होना चाहिए जो नैतिक रूप से गलत हो। चार, कभी भी इन तीन कामों को नहीं करे। भगवान शिव ने माँ पार्वती को बताया कि किसी को भी वाणी, कर्मों से और विचार के माध्यम से पाप नहीं करने चाहिए, यानी पापपूर्ण कर्म नहीं करने चाहिए और विचारों और वाणी में भी अशुद्धता नहीं होनी चाहिए। मनुष्य वही काटता है जो वह बोता है, इसलिए हर किसी को अपने जीवन में कर्मों के प्रति विशेष सतर्क रहना चाहिए। पाँच, सफलता का एक मंत्र। मोह ही सभी समस्याओं की जड़ है। मोहमाया सफलता के रास्ते में बाधा उत्पन्न करती है।
जब आप दुनिया की सभी तरह की मोहमायाओं से मुक्त हो जाते हैं तो आपको अपनी जिंदगी में सफलता प्राप्त करने से कोई रोक नहीं हो सकता है। लेकिन आखिर इस मोह से बचने का क्या उपाय है? भगवान शिव ने पार्वती माँ को यह भी बताया, सभी तरह के माया जालों से बचने का केवल एक उपाय है कि मानव शरीर की क्षणभंगुरता को समझा जाए और अपने मस्तिष्क को उसी अनुसार ढाला जाए। छह, इस एक चमत्कारिक मंत्र से बदल जाएगी आपकी जिंदगी। भगवान शिव ने पार्वती माँ को बताया कि मृगतृष्णा सभी कष्टों का एकमात्र उपाय है। मानव को एक के बाद दूसरी चीजों के पीछे भागने के बजाय ध्यान में मन लगाना चाहिए। कर्म के चक्र और शरीर के बंधन से मुक्ति के लिए ध्यान का अभ्यास करते रहना चाहिए।